हेलो फ्रेंड्स, नमस्ते। तो आज हम गुब्बारे जैसे फुली फुली दाल पूरी बनाएँगे। बहुत ही ज़्यादा नरम होगी ये पूरी और इसमें जो स्टफिंग होगी वो भी हम अच्छे तरीके से भरेंगे, फिर भी जो आपकी पूरी है वो फटेगी नहीं। और इसमें हमें दाल पीसने की भी ज़रूरत नहीं होगी, तड़के के साथ ही हम दाल को लगाएँगे और बहुत ही आसानी से इसे हम पूरी को बनाएँगे। ये मेरी माँ की recipe है और बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगता है ये पूरी। तो यहाँ पे मैंने तीन से चार घंटे पहले एक कटोरी चना दाल को इस तरह से फूलने के लिए रख दिया था, तो ये अच्छे तरीके से फूल चुकी है। तो यहाँ आठ से दस कलियाँ लहसुन अदरक को ग्रेट कर लिया है और तीखे के अनुसार हरी मिर्च ले रही हूँ। दो चम्मच कुकर में मैंने डाला है सरसों का तेल, इसमें डालेंगे आधा चम्मच जीरा, साथ ही इसमें जो हमने लहसुन अदरक और हरी मिर्च रखा था वो डाल देंगे और इसे अच्छे से एक मिनट तक सौटे करेंगे। उसके साथ ही जो हमने चना दाल को फुला के रखा था वो डाल देंगे। ये अच्छे से फूली हुई दाल है। मसालों में जाएगा सिर्फ हल्दी और धनिया। तीखा पसंद करते हैं तो आप लाल मिर्च भी डाल सकते हैं। मैं यहाँ लाल मिर्च को स्किप कर रही हूँ। स्वाद के अनुसार इसमें नमक डालें और अच्छे से इसे अच्छे से एक मिनट तक हम इसे दाल को फ्राई कर लेंगे। तो ये अच्छे से दाल को अब एक मिनट तक आप भून लें। उसके साथ ही मैं यहाँ हींग डालना भूल गई थी, तो थोड़ा सा मैं यहाँ एक चुटकी हींग डाल रही हूँ। और जितना दाल लें उसे डेढ़ गुना हम यहाँ पे पानी लेंगे और अच्छे से छः से सात सीटी इसमें आराम से आने दें। दाल हमारी अच्छे से पक जानी चाहिए। तो ये देखिए अच्छे से मैंने इस मसालों को इसमें मिक्स कर दिया और आराम से मीडियम फ्लेम पे पाँच से छः सीटी आने दें। तब तक हम आटा इसका तैयार कर लेते हैं। तो यहाँ पे मैंने 500 ग्राम के करीब आटा ले रही हूँ। स्वाद के अनुसार नमक, इसमें मैंने कलौंजी डाला है, अजवाइन डाला है और बिल्कुल थोड़ा सा एक चम्मच के करीब रिफाइंड ऑयल डाल रही हूँ। सबको अच्छे से मिक्स कर रही हूँ। कलौंजी और अजवाइन का टेस्ट इसमें बहुत ही बढ़िया आता है। तो बिल्कुल सॉफ्ट आटा आपको लगाना है, जिससे आप रोटी बनाते हैं उसी तरह का आटा आप इसमें लगा कर तैयार करें। तो ये देखिए लगभग आटा हमारा लग चुका है। इसे अब हम आधे घंटे के लिए रख देंगे रेस्ट पे। तब तक चलिए हम अपना दाल को चेक कर लेते हैं, हमारा दाल हुआ कि नहीं हुआ। तो मैंने मीडियम फ्लेम पे इसे छः सीटी लगाया था। ये देखिए दाल हमारी कितनी अच्छी से अच्छे से पक चुकी है। तो कोई भी मैशर से हम इसे इस तरह से मैश कर लेंगे। ये बहुत ही आसानी से मैश हो जाएगा। इसमें ऊपर से आपको कोई भी मसाले कुछ भी डालने की ज़रूरत नहीं है। ये देखिए कितने अच्छे से दाल हो चुका है। तो हम इसे एक प्लेट में निकाल कर इसे ठंडा कर लेंगे। ठंडा होगा तो ये अपने आप सेट हो जाएगा। अगर आपको पानी थोड़ा सा ऊपर नीचे लगे तो आप इसे थोड़ा सा और सुखा सकते हैं, उसके पानी को थोड़ा सा ड्राई कर सकते हैं। तो इधर मैंने आटे की गोल गोल लोइयाँ पूड़ियाँ की बना ली है। तो इसे इस तरह से हमें कटोरी का शेप देना है। इस तरह से बहुत ही आसानी से आप कटोरी का शेप दे देंगे गोल गोल करके। और इसमें जो भी हमने दाल की स्टफिंग है वो अच्छे से इसको दाल को इसमें डाल के भरेंगे। बिल्कुल इसमें हमें कम नहीं करना, अच्छे से इसे भरना है। इसके मुंह को इस तरह से बंद कर दे और इसे फिर से इस तरह से इस तरह से गोल कर दे। ये देखिए कि ये कितना चिकना बन के तैयार हुआ है।
उसके साथ ही इसमें थोड़ा सा मैंने सूखा आटा छिड़क दिया है और इसे अच्छे से आसानी से एक ही बार ज़ोर से दबाना नहीं है धीरे धीरे करके हम इसे इस तरह से गोल शेप में बेल लेंगे। छोटी बेलनी है, मोटी बेलनी है, वो आप खुद डिसाइड करें। इधर मैंने तेल गर्म होने के लिए रख दिया था, इसमें डालेंगे और इस तरह से दबा दबा कर ये देखिए कितनी अच्छे से हमारी फूलिया, पूड़ियाँ जो है वो फूल गई है, बिल्कुल गुब्बारे की तरह बहुत ही टेस्टी ये पूरी बन के तैयार होती है। तो आप भी इसे घर पे ज़रूर ट्राई करें और वीडियो पसंद आया हो तो लाइक, शेयर, सब्सक्राइब ज़रूर करें। Thank you.